श्री शिवाय नमस्तुभ्यम harharmahadev. आज के वीडियो में हम धतूरे का उपाय को बताने वाले हैं। धतूरा एक कांटा कांटा सा पौधा होता है। हमें धतूरा क्यों चढ़ाना चाहिए, पहली बार धतूरा किसने चढ़ाया है था, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले धतूरा ब्रह्म जी ने चढ़ाया था। उसने एक असत्य बोल दिया था, उसको दूर करने के लिए, असत्य को ख़त्म करने के लिए धतूरा चढ़ाया था। हमको भी महीने में, दो महीने में, साल भर में धतूरा चढ़ाते रहना है, जिससे कि हम जो झूठ बोले हैं वो करता रहे। कांटा वाला धतूरा होता है, उसको आप हर दिन नहीं चढ़ा सकते, विशेष तिथि पे ही चढ़ाए तो उसको लाभ अधिक मिलता है। जैसे कि हम जल को हर दिन चढ़ा सकते हैं, बेलपत्र को हर दिन चढ़ा सकते हैं, लेकिन धतूरे को हर दिन नहीं चढ़ा सकते हैं। तो आइए धतूरे का उपाय, अगर आपको बहुत बीमारी है तो आप एक धतूरा हल्दी में भिगो के महीने में एक बार शिव जी को चढ़ाएं। दूसरा उपाय है, अगर आपको कोई काम में देरी हो रहा है, कोई काम नहीं बन पा रहा है, अटक गया है आपका काम, चाहे वो विवाह में देरी हो रहा है या फिर कोई आपके काम अटका हो उसमें देरी हो रहा है, तो आप धतूरे को फोड़कर उसके बीज का गूदा निकाल कर मंगलवार के दिन शिव जी पर चढ़ाए। उसके बाद में एक लोटा जल चढ़ाए। ऐसा करने से आपका जो काम है वो बनना शुरू हो जाएगा, बन जाएगा। तीसरा उपाय इस प्रकार है, अगर आपको कोई बाधा आ रहा है, कोई काम में बाधा आ रहा है, घर में बाधा आ रहा है, तो आप धतूरे को चढ़ा के थोड़ा सा सागा चावल, आखा चावल आप धतूरे के ऊपर में चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके काम बनेंगे, बाधाएं दूर हो जाएंगी। कार्य में सफलता के लिए धतूरे का उपाय, अगर आप कोई इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आप एक धतूरा शिव जी को अपना नाम और गोत्र बोलकर जरूर चढ़ाकर जाए। ऐसा करने से आपको कार्य में निश्चित रूप से सफलता मिलेगी ही। अगला उपाय है धन प्राप्ति के लिए धतूरे का उपाय। तो कभी भी अगर सोमवार की अष्टमी पड़ जाए तो आपको जिसका डंडी, जो धतूरे का पेड़ होता है उसके डंडी, उसमें फूल लगा रहता है, उसका डंडी लाल कलर का होना चाहिए। ऐसे धतूरे को अगर आप सोमवार की अष्टमी तिथि को शंकर जी पर चढ़ा देते हैं तो आपको कभी धन संपदा की कमी नहीं होगी, आपको धन की प्राप्ति होगी। अगर वीडियो ज़रा सा भी उपयोगी लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में harharmahadev जरूर टाइप करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, harharmahadev.